नमस्कार and welcome you all at Indo Pathshala. आज का हमारा टॉपिक है गवर्नर जनरल। चलिए शुरू करते हैं हमारा वीडियो। सबसे पहले देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट, और आप लोग याद रखें सबसे पहले जो क्वेश्चन बनता है ना पेपर में वो होता है गवर्नर ऑफ बंगाल के ऊपर, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, फिर governor general of British India. इन तीनों से रिलेटेड हमेशा कन्फ्यूजन रहती है और यहीं पर क्वेश्चन फंसते हैं। तो पहले देखते हैं, first British governor of Bengal थे रॉबर्ट क्लाइव। सत्रह सौ सत्तावन की बैटल, जो प्लासी का बैटल हुआ था, उस समय भारत में बंगाल में गवर्न यही कर रहे थे। कौन? Robert Clive. Next देखें तो the governor general of Bengal, governor general of Bengal was Warren Hasting. इनका टाइम पीरियड था, पहले गवर्नर थे ना, उस गवर्नर के पद को बना दिया गया था बना दिया गया था गवर्नर जनरल का पद, ठीक है। और ये पहले बने थे, मतलब पहले गवर्नर जनरल बने थे बंगाल के वॉरेन हेस्टिंग्स। इनका टेन्योर था सेवनटीन सेवेंटी टू से सेवनटीन एटी फाइव। नेक्स्ट देखते हैं तो इसके बाद हमारा मेन जो मेन चेंजेस होते हैं वो होते हैं एटीन थर्टी थ्री के चार्टर एक्ट में। इसमें जो गवर्नर जनरल का पद था ना, जो पोस्ट थी, उसका नाम बदल के कर दिया गया था governor general of British India. अब बंगाल का गवर्नर जनरल भारत का गवर्नर जनरल कहलाएगा, है ना। और इस तरह से first governor general British India के बने थे विलियम बेंटिक। अगर देखें तो इस पोस्ट के बाद जो गवर्नर जनरल था, इस पोस्ट के बाद पोस्ट आई थी वाइसरॉय की, ठीक है। मतलब वाइसरॉय क्या होता था, वो भारत में बैठ कर के ब्रिटिश जो ब्रिटिश यू के था वहाँ के नियमों को यहाँ पे लागू करता था। इसकी परमिशन होती थी, इसके साइन होते थे, उसके बाद भारत में कोई भी नियम लागू होता था, ठीक है। तो लॉर्ड कैनिंग थे भारत के फर्स्ट वाइसरॉय ब्रिटिश इंडिया के। लॉर्ड माउंटबेटन कौन थे? ये थे first governor general of free India, मतलब आज़ादी के बाद भारत के पहले गवर्नर जनरल बने थे लॉर्ड माउंटबेटन। और लॉर्ड का है कि सिर्फ माउंटबेटन भी काफ़ी है। Last governor general of free India कौन थे? राजगोपालाचारी। इनको ही बोलो लॉर्ड राजगोपालाचारी, लेकिन इनके आगे तो नहीं लगाया, तो हम न्यूट्रल रहेंगे, हम उनको कैनिंग, माउंटबेटन और राजगोपालाचारी बोलेंगे। ये थे the only Indian governor general. Okay, next यहाँ देखते हैं कुछ एम सी क्यू टाइप क्वेश्चन। सबसे पहले सविनय अवज्ञा आंदोलन के प्रारंभ के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? And answer is option C, Lord Irwin. उन्नीस सौ तीस में हमारा, पेन ऑन कर लेता हूँ, उन्नीस सौ तीस में हमारा चला था सविनय अवज्ञा आंदोलन, ठीक है। और इसी के कॉन्सिक्वेंसेज में, रिजल्ट में हमारे को मिला था गांधी इरविन पैक्ट, और ये हुआ था नाइनटीन थर्टी वन में। इस समय भी जो टाइम पीरियड था वो किसका था? लॉर्ड इरविन का था। फिर से लॉर्ड इरविन सेट है, वो पढ़ाया ऐसा जा रहा है हमारे को, इरविन का टाइम पीरियड चल रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा सती प्रथा को समाप्त किया गया था? And the answer is option D, William Bentinck ने इसको समाप्त किया था। नेक्स्ट है, the treaty of Srirangapatnam was between Tipu Sultan and, the answer is option A, Cornwallis के बीच में हुई थी। टीपू सुल्तान और कॉर्नवालिस के बीच में हुई थी श्रीरंगपट्टनम की संधि।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे आधुनिक भारत का निर्माता कहा जाता है? Answer is option D, Lord Dalhousie को। इसके अलावा देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे जो डलहौजी था ना, उसने बहुत सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट किए थे, फैक्ट कह रहा हूँ, उसने बहुत सारे काम किए थे जिसके जिसके कारण उसको भारत का निर्माता कहा जाता है। जैसे डाक व्यवस्था के बारे में हो, रेल हो, इस तरह के काम उसने बहुत सारे किए थे। <clears throat> निम्नलिखित में से कौन दूसरे गोलमेज सम्मेलन के समय ब्रिटिश भारत का वाइसरॉय था? The answer is option B, Willingdon था। लास्ट टाइम इसी तरह का एक क्वेश्चन मैंने इंडो लोगोस पे पढ़ाया था आप लोगों को, उसमें आप लोगों ने बोला था कि लॉर्ड इरविन है। मैंने इसको आज सर्च किया है, इसका आंसर विलिंगडन ही है, इरविन नहीं है। इरविन का टाइम पीरियड थर्टी वन में आके समाप्त हो गया था, शुरुआत में ही समाप्त हो गया था। और जब द्वितीय गोलमेज सम्मेलन हुआ, सेकंड राउंड टेबल मीटिंग हुई, तो उसमें उस समय जो हेड कर रहे थे वो विलिंगटन ही थे। और इसका सोर्स है स्पेक्ट्रम बुक मॉडर्न हिस्ट्री की, और इसमें आप पीछे की तरफ जा कर के देखेंगे तो उसमें आपको सोर्स मिल जाएगा जिसको जिससे मैंने इसको सर्च किया है, और गूगल पे भी ये दे रखा है। अगर किसी के पास कुछ और अपडेटेड जानकारी है किसी और सोर्सेज की तो प्लीज़ उसको कमेंट कर दीजिएगा, मैं क्रॉस कर लूँगा, क्रॉस चेक कर लूँगा, देखते हैं फिर आगे क्या कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए, लॉर्ड विलिंग लॉर्ड विलिंगडन का टाइम जो था वो था नाइनटीन थर्टी वन से नाइनटीन नाइनटीन थर्टी वन से नाइनटीन थर्टी सिक्स का। सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस इसके बाद हुआ था हमारा पूना पैक्ट। और हुआ क्यों था? क्योंकि इस समय गांधी जी गए थे कांग्रेस के अगुआ बन करके, और कांग्रेस का एकमात्र सेशन यही था जिसमें कांग्रेस ने भाग लिया था। वहाँ पे जाकर के अंग्रेज़ों ने क्या किया, जितने भी हमारे मतलब जातियाँ थी, जितनी प्रजातियाँ थीं, उन सबको इंडिविजुअली, महिलाओं को अलग, एस सी को अलग, एस टी को अलग, छोटे छोटे गुटों में बांट दिया और कहा कि सबको अलग अलग वो मिलेगा। क्या मिलेगा? इलेक्शन के लिए पावर मिलेगी। तो गांधी जी उस चीज़ पे अड़ गए, जबकि नेहरू वो तो तैयार हो गए थे, क्योंकि एस सी को अलग से वो परमिशन मिल गई थी बनाने के लिए कि वोट डालने वाला भी एस सी होगा, वोट लेने वाला भी एस सी होगा। इस तरह की परमिशन अंग्रेज़ों ने डाल दी थी, लागू करने के लिए बोल दिया था। तो जो हमारे अंबेडकर जी थे वो तैयार हो गए थे, और फिर उसी बीच में अंबेडकर जी और इनके बीच में गांधी जी के बीच में थोड़ी सी अनबन हो गई, लेकिन गांधी जी जीत गए और द्वितीय गोलमेज के कॉन्सिक्वेंसेज में, रिजल्ट में कुछ हासिल नहीं हुआ, है ना। तो उसके बाद गांधी और ये अंबेडकर के बीच में नाइनटीन थर्टी टू में होता है पूना पैक्ट, ठीक है, पूना पैक्ट होता है। Government of India Act nineteen thirty five भी किसके टाइम पीरियड में आता है? विलिंगडन के टाइम पीरियड में आता है। इसके बाद Lord Irwin was replaced by Willingdon and remain till thirty six. जब इतनी चीज़ें हो जाती हैं तो जो इरविन थे उनका टाइम पीरियड दोबारा चालू कर देते हैं और उन्नीस सौ छत्तीस अपना टाइम पीरियड पूरा करते हैं। नेक्स्ट है <clears throat> Bharat का पहला ब्रिटिश वाइसरॉय कौन था? आंसर is option A, इसको हमने शुरू में देखा भी था, लॉर्ड कैनिंग। फिर से लॉर्ड कैनिंग, कैनिंग काफ़ी, ठीक है। पहला ब्रिटिश वाइसरॉय थे कैनिंग। इन कैनिंग के बारे में कुछ देखते हैं क्या है। ये थे first viceroy and governor general of India through government of India act nineteen eighteen fifty eight, ठीक है। जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई तो उस समय बहुत सारी कमियां देखने को मिली थी और उसी में जो कंपनी की फेलियर्स थे, उसके बाद जो ब्रिटिश वहाँ की क्वीन थी उन्होंने चेंज कर दिया रूल और बोला कि भारत में गव, गवर्नर जनरल का पद कर देते हैं समाप्त, जो जो हेड करेगा वो होगा वाइसरॉय, और वाइसरॉय किसके अधीन काम करेगा? ब्रिटिश पी एम के अंतर्गत वहाँ पे काम करेगा, जो वहाँ बैठ करके यहाँ पे इसको लीड करेगा। इस तरह से समझो कि जैसे बेटा यहाँ है, पिताजी ऊपर बैठ करके लीड कर रहे हैं, तो जो पिताजी बोलेंगे वहीं पे साइन नीचे करेगा और तब काम करेगा। तो जो भारत में बैठ बैठता था वो था वाइसरॉय, ठीक है। तो जो पहले वाइसरॉय थे वो थे कैनिंग, फर्स्ट वाइसरॉय थे, ये मैंने आपको बता दिया। He was governor general of India during, ठीक है, जब भारत की अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी उस समय भी गवर्नर जनरल के रूप में कौन था? कैनिंग ही था। नेक्स्ट है डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की नीति किसने प्रतिपादित की? Answer is option B, Lord Dalhousie. इसी ने की थी डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की नीति। कुल मिलाकर के ये बोल देता जा करके भाई तुम्हारे यहाँ पे शासन ठीक नहीं चल रहा और तुम्हारा एरिया हमारे अंदर, ठीक है। यहाँ पे देखते हैं कुछ जानकारी इसके बारे में। <clears throat> He was governor general of India from eighteen forty eight to fifty six, ये इसका टाइम पीरियड था। It was an annexation policy applied by the East India Company in India, जिसको इम्प्लीमेंट किया गया था एटीन फोर्टी एट में। कब किया गया था? एटीन फोर्टी एट में। The provinces that came under the doctrine, कौन कौन से जो हमारे क्षेत्र थे जो इसके अंदर आए, सबसे पहले इंपॉर्टेंट है हमारा सतारा, इसको क्या था एटीन फोर्टी एट में। जैतपुर एंड संभलपुर ये थे एटीन फोर्टी नाइन। इसके बाद है आपका बघत, ये है eighteen fifty, Udaipur eighteen fifty two, next है झांसी एटीन फिफ्टी थ्री और नागपुर एटीन फिफ्टी फोर। ये एरिया थे इसके अंदर जो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के द्वारा भारतीय मतलब ब्रिटिश भारत क्षेत्र में जोड़े गए थे। इसको कर देते हैं डिलीट। और नेक्स्ट है हमारे पास ब्रिटिश भारत में सिविल सेवाओं का जनक किसे कहा जाता है? Answer is option A, Lord, इसको काट ही देते हैं, लॉर्ड कॉर्नवालिस <laughs> कॉर्नवालिस को बोला जाता है, ठीक है। इसको करते हैं डिलीट। अब देखते हैं Warren Hastings laid the foundation of civil services. इसका मतलब समझिए क्या है कि फाउंडेशन डाली थी किसने? वॉरेन हेस्टिंग ने। जबकि जो चार्ल्स कॉर्नवालिस था इसने रिफॉर्म किए थे, बहुत सारे रिफॉर्म किए थे, मॉडर्न किया था पुलिस को, रैशनलाइज किया था पुलिस को, ताकि भ्रष्टाचार मतलब जो करप्शन है वो कम हो सके, ठीक है। इसलिए कॉर्नवालिस को बोलते हैं the father of civil services.
भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस पारित होने पर भारत का गवर्नर जनरल कौन था? इसको हमने देखा भी था अभी। इसका आंसर है option A Lord Lord Willingdon. <laughs> कुछ नहीं कर सकते हम इसका। वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट का प्रस्ताव किसने दिया? Answer is option B Lytton ने दिया था। इसमें था क्या, देखिए, जो the Vernacular Press Act was passed in eighteen seventy eight by viceroy Lord Lytton, जिनका टाइम पीरियड है एटीन सेवेंटी सिक्स से एटी के बीच में, और ये मजिस्ट्रेट को पावर देता था सिक्योरिटी जमा करने की, किसके लिए, किससे, यानी कि रीजनल लैंग्वेज के न्यूज़पेपर जो हों, नेटिव लैंग्वेज वाले जो हों, ठीक है, वर्नाकुलर न्यूज़पेपर हों, और ये उनको रोकने की पावर देता था अगर ये न्यूज़पेपर क्राउन के ख़िलाफ़ कुछ गलत लिखते थे या फिर नेगेटिव लिखते थे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास, हाउएवर the same rule, कुल मिलाकर के इंग्लिश लैंग्वेज के पेपर जो थे ना उनके ऊपर ये रूल लागू नहीं होते थे। नेक्स्ट है हमारे पास विडो रीमैरिज एक्ट है, वो किसके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था, ये क्वेश्चन है। And the answer is option C Lord Canning, ठीक है, कैनिंग ने इसको इंट्रोड्यूस किया था। नेक्स्ट है, मतलब इसके बारे में कोई जानकारी, the Hindu widow remarriage act eighteen fifty six, इसको लीगलाइज किया गया था, remarriage of Hindu widow on sixteen July eighteen fifty six. Next point है, the act was enacted on twenty six July eighteen eighteen fifty six. Ishwar Chandra Vidyasagar थे, इन्होंने विधवा पुनर्विवाह के उत्थान में या फिर इसको परमिशन मिले इसके लिए बहुत सारे इंपॉर्टेंट काम किए थे, ठीक है। प्रायर टू this, इससे पहले जो हो चुका था, सती सती प्रथा को समाप्त कर दिया गया था, किसके द्वारा, लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा। नेक्स्ट है, कांग्रेस की स्थापना किसके कार्यकाल में हुई थी? इसका आंसर सबको पता ही है, ऑप्शन ए डफरिन, डफरिन के काल में हुई थी और वो डफर ही था। जो डफरिन का टाइम पीरियड है वो है आपका eighteen eighty four to eighty eight. Third Burmese war भी इसके टाइम पीरियड में हुई थी, ठीक है। और वही बेसिक चीज़ें हैं। इंडियन नेशनल कांग्रेस एटीन एटी फाइव में took place during his tenure. Next question है हमारे पास, वॉरेन हेस्टिंग्स भारत में बंगाल के पहले गवर्नर जनरल किस वर्ष बने थे? Answer is option C seventeen thirty third seventeen seventy three. अब इन्होंने इस्टेब्लिश किया था एक रेवेन्यू बोर्ड सेवनटीन सेवेंटी टू में ही abolished dual system of governance, ठीक है। इसके अलावा ही founded the Asiatic Society of Bengal with William Jones, ठीक है, कब करी थी? सेवनटीन एटी फोर में कलकत्ता के अंदर। Warren Hastings laid the foundation of civil services and Lord Cornwallis reformed. ये पॉइंट आप याद रखेंगे कि ये फाउंडेशन रखी थी सिविल सर्विस की वॉरेन हेस्टिंग ने और रिफॉर्म किए थे लॉर्ड कॉर्नवालिस ने, जैसे भी हमने पीछे देखा, और मॉडर्नाइज भी किया था कॉर्नवालिस ने, रैशनलाइज किया था कॉर्नवालिस ने। नेक्स्ट है हमारे पास <clears throat> निम्नलिखित में से कौन बंगाल का अंतिम गवर्नर जनरल था? Answer is option A William Bentinck. अब देखते हैं क्या विलियम बेंटिक, इसमें जो एक चार्टर आया था अठारह सौ तैंतीस में, governor of the state Bengal designated as governor general. ये हमने शुरू में पढ़ लिया है कि बंगाल का जो गवर्नर था ना उसका नाम पद पद का नाम बदली कर दिया गया था गवर्नर जनरल। नेक्स्ट है हमारे पास क्रिप्स मिशन निम्नलिखित में से किस वाइसरॉय के कार्यकाल के दौरान भारत आया था? इसका आंसर है option C Lord Linlithgow. Cripps Mission came to India in March nineteen forty two और इसका काम था इंडिया इंडियन कोऑपरेशन, मतलब भारत से सहमति लेना और ताकि वो जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर चल रहा है उसमें सपोर्ट कर सके। कौन? जो भारतीय हैं वो उसको सपोर्ट करें, ठीक है। भारत के किस गवर्नर जनरल के शासनकाल के दौरान रेलवे लाइन की स्थापना की गई थी? इसका आंसर है ऑप्शन सी डलहौजी, ठीक है। और इसीलिए इसको भारत का वो बोलते हैं। अभी हमने पीछे देखा था ना, काट देना इस लाइन को भी भूल गया मैं। आ, इसके अलावा हमारे पास कुछ जानकारी है। Lord Dalhousie is known as the father of Indian railways. इसके अलावा first railway minister of India was John Mathai, ये हमने पहले अपने लूसेंट में कई बार पढ़ा है, जॉन मथाई थे। The first railway on the Indian subcontinent ran over stretch twenty one miles, ठीक है, बॉम्बे टू थाने, इक्कीस मील पहले हमारी ट्रेन चली थी। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट अबाउट रेलवेज क्या क्या हैं, जैसे इंडियाज़ फर्स्ट ट्रेन ये थी Red Hill Railway which ran from Red Hills to uh, <clears throat> Hills to Chintadripet Bridge in eighteen thirty seven. India's fastest train Vande Bharat Express, India's fastest कौन सी है? Vande Bharat Express the is is the fastest train in India with a speed of one eighty kilometre per hour, followed by Gatiman Express with speed of one sixty kilometre, ठीक है। ट्रेन विद लॉन्गेस्ट रूट ये हमारी Vivek Express running between Dibrugarh to Kanyakumari, ये कवर करती है चार हज़ार दो सौ छियासी किलोमीटर, अराउंड एटी टू आवर्स लेती है, मतलब एटी थ्री आवर्स प्रॉपर मान लो। लार्जेस्ट रेलवे जंक्शन इंडिया का है मथुरा जंक्शन। इसके अलावा first railway station in India वो था बोरीबंदर या बोरीबंदर, कुछ भी आप इसको पढ़ सकते हैं, located in Mumbai was the first railway station in India. यहाँ पर है गांधी जी के द्वारा शुरू की गई दांडी यात्रा के समय भारत का वाइसरॉय कौन था? आंसर है ऑप्शन सी लॉर्ड इरविन थे।
Who was the last British viceroy of India, इसको हमने शुरू में देखा था। आंसर है ऑप्शन सी माउंटबेटन। से सब इंपॉर्टेंट गवर्नर्स कौन कौन से रहे हैं? इरविन था नाइनटीन ट्वेंटी सिक्स से नाइनटीन थर्टी वन, इसके ही टाइम पीरियड में आया था हमारा साइमन कमीशन, दांडी मार्च भी इसी में हुआ था, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की घटना इसमें हुई थी, फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस भी इसमें हुआ था और गांधी इरविन पैक्ट भी इसी के टाइम में हुआ था। नेक्स्ट है लॉर्ड विलिंगडन, इसका टाइम पीरियड है nineteen thirty one to nineteen thirty six, वो पूरा नहीं हुआ था, नाइनटीन थर्टी सिक्स की शुरुआत में इसने छोड़ दिया था और इरविन दोबारा आ गए थे, ठीक है। सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के टाइम में होती है, पूना पैक्ट होता है, governor of government of India act nineteen thirty five, जिसके जिसमें से हमारे जो आज का हमारा प्रेजेंट कॉन्स्टिट्यूशन है उसका लगभग सेवेंटी परसेंट हिस्सा हमने इसमें से ही लिया है, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट काम इसके टाइम में हुआ था। लॉर्ड लिनलिथगो नाइनटीन थर्टी सिक्स से नाइनटीन थर्टी फोर का टाइम पीरियड है। अगस्त ऑफर्स के टाइम में आया था, क्रिप्स मिशन के टाइम पीरियड में आया था। Lord Reading nineteen nineteen twenty one to nineteen twenty five इसका टाइम पीरियड है। <clears throat> Chauri Chaura incident इसके टाइम में हुआ। Moplah rebellion in Kerala, Moplah Kerala के गरीब मुस्लिम किसान थे, ठीक है, ऐसा क्वेश्चन बनता है इसलिए बता रहा हूँ। नेक्स्ट है हमारे पास वॉरेन हेस्टिंग, इनके टाइम में हुआ था regulating act of seventeen seventy three. First governor general of Bengal भी यही थे, इन्होंने ही first English translation of Gita किया था, ठीक है, गीता का फर्स्ट इंग्लिश ट्रांसलेशन इन्होंने ही किया था। लॉर्ड वेलेजली के बारे में बात करें तो इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था सब्सिडियरी अलायंस सिस्टम। अगर नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है हमारे पास विलियम बेंटिक, इनके टाइम में आया था चार्टर एक्ट एटीन थर्टी थ्री, इसका हमने पीछे पढ़ा है, याद करो क्या था, एबोलिशन ऑफ सती के टाइम पीरियड में हुआ था, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, नाइन एटीन ट्वेंटी नाइन का ईयर याद रखना। Resolution of eighteen thirty five, education reforms हुए थे, introduce introduction of English as the official language किसने करी थी, William Bentinck. Dalhousie, railway minute of eighteen fifty three, telegraph, postal, widow remarriage act, ठीक है, और डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की नीति डलहौजी के टाइम में आई थी, इसको बिल्कुल नहीं भूलना है। Viceroy from Curzon to Mountbatten कौन कौन रहे हैं, पहले इसकी ट्रिक है, ये ट्रिक देखते हैं क्या है, ट्रिक को ध्यान से समझो क्या है। क्यूरियस पेन <clears throat> on कर लेता हूँ। Curious mind, hard work made Columbus reached India while left was Madagascar. Madagascar से छोड़ करके वो किस तरह से इंडिया पहुंचा था, कौन, जिज्ञासु माइंड का एक मेहनती कोलंबस, ठीक है, बस ऐसी कहानी बनाकर ये बोल दे ताकि याद हो जाए। क्यूरियस मतलब कर्जन है, माइंड मतलब मिंटो, हार्डवर्क मतलब हार्डिंग, और मेड कोलंबस यानी कि चेम्सफोर्ड, ठीक है, रीच्ड रीडिंग है, इंडिया इरविन है, वाइल वेलिंगडन है, लिनलिथगो, वेवल, माउंटबेटन, ये सारे थे कौन, वाइसरॉय, ठीक है। इसके अलावा देखते हैं नेक्स्ट, यहाँ पे होता है हमारी वीडियो का एंड। होप सब लोगों को अच्छा लगा हो। Thank you.